लबनान का हिजबुल्ला गाजा युद्ध के बीच इसराइल को ऐसे ऐसे जटके दे रहा है जिसकी वज़ा से उत्री बॉर्डर पर इसराइली फौज की कमर तूटती जा रही है पहले तो सेनिकों की जान का नुकसान वहीं दूसरी तरफ नुकसान सेन्ने उकर्णों और हत्यारों का जिनकी कीमत अर्बोट डॉलर में है इसराइली सेना को हिजबुल्ला के साथ अगोशित जंग लड़ना सबसे ज्यादा महगा पड़ रहा है और तो और हिजबुल्ला अब इसराइल के कई समवेदन शील सेने ठिकानों की जानकारी तक ले चुका है जिसकी वज़ा से इसराइल के भीतर सेने ठिकानों, हत्यार कार खानों और फैक्ट्रियों जैसे एहम टार्गेट अब हिजबुल्ला के निशाने पर है और अब इसी कड़ी में हिजबुल्ला ने 11 अगस्त 2024 को इसराइल पर सिलसिलेवार तरीके से कई बड़े हमले किये हैं हिजबुल्ला का कहना है कि उसने IDF के कई ठिकानों पर गोला बारूद बरसाया है हिजबुल्ला ने अपने एक बयान में कहा कि उसने सुभा करीब 7 बज कर 30 मिनट पर अलमर्ज मिलिटरी साइट पर गोली बारी की है इसके बाद करीब 9.15 मिनट पर हिजबुला के लड़ाकों ने अल राहेब मिलिटरी साइट पर जमा हो रहे इसराइली सैनिकों के उपर हमला कर दिया और इसके बाद बिरकत रिशा मिलिटरी साइट पर हिजबुला ने आईडियफ के जमावडे पर सीधे रॉकेट दागे के लड़ाकों ने अल मलीकिया मिलिटरी साइट पर एक बड़ा ड्रोन अटेक किया है इस हमले में हिजबुला ने आईडियफ के जासुसी उपकर्णों को उड़ाने का दावा किया हिजबुला के मुताबिक उसने कबजे वाले कफार चौबा हिल्स में आईडियफ के अल आ और फिर से आल मलीकिया सेन ने अड़े पर फर्स्ट पर्सन व्यू ड्रोन फायर कर दिया और शाम होते होते करीब साथ बच कर बीस मिनट पर हिजबुला ने इसराइल लेबनान सीमा पर बसे आल जिर्दा मीटिंग पॉइंट पर एक और हमला किया यहां पर भी इसराइली सेनिक इकट्टा हो रहे थे आपको बता दे कि इन हमलों से पहले इसराइली सेना ने हिजबुला को बहुत बड़ा जटका दिया था दरसल आईडियफ ने अपने हवाई हमलों में तीन बड़े लड़ाकों को मार गिराया था आईडियफ ने लिबनान के बलिदा कब्जे में हिजबुला के लड़ा के मुहमद हानी हैदर को धेर कर दिया था इसके बाद हदाता कस्बे के अली समीर हिजाजी को भी आईडियफ ने मार गिराया था और इसके बात लिबनान के बेटलेफ कसबे के हुसेन गद़बान की भी इसराइली सेना ने हत्या कर दी आपको बता दे कि इसराइली सेना ने अल-ताइबे और मारो候 गसबे और यातेर के बाहरी इलाकों पर बंबारी की थी जिसका एक वीडियो भी सोशल मीडिया पर वाइरल हुआ है और इस हमले को लेकर लिबनान की न्यू जेजंसी अलमयादीन का कहना है कि इस हमले में पांच इसराइली मूल के लोग घायल हुए है